हेलो गुड मॉर्निंग नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। यहाँ आपको देखने को मिलेगी सुबह से शाम तक की ताज़ा खबरें Breaking News अपडेट के रूप में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलो दोस्तों, शुरू करते हैं आज के पहले मुख्य समाचार। तमिलनाडु के सीएम बोले, इंडिया को हिंदिया ना बनाए। अमित शाह ने कहा था, हिंदी सभी भारतीय भाषाओं की दोस्त। तो दोस्तों, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने भाषा विवाद पर बयान दिया है। तो दोस्तों, उन्होंने कहा है कि भाजपा को इंडिया को हिंदिया बनाने की कोशिश बंद कर देनी चाहिए। और दोस्तों, एक दिन पहले ही बुधवार को गृह मंत्री अमित शाह ने हिंदी को स्थानीय भाषा को प्रतिद्वंदी नहीं बल्कि दोस्त बताया था। और दोस्तों, आपको बता दें कि 14 सितंबर को हिंदी दिवस के मौके पर सूरत में all India official language conference में अमित शाह ने कहा था कि मैं एक बात साफ कर देना चाहता हूँ, कुछ लोग गलत जानकारी फैला रहे हैं कि हिंदी और गुजराती, हिंदी और तमिल, हिंदी और मराठी प्रतिद्वंदी है, लेकिन हिंदी कभी किसी भाषा की प्रतिद्वंदी नहीं हो सकती और हिंदी देश की सभी भाषाओं की दोस्त है। दोस्तों, आपको बता दें कि स्टालिन ने शाह के बयान पर कहा था कि केंद्र को संविधान के आठवें शेड्यूल में दर्ज सभी 22 भाषाओं को आधिकारिक भाषा घोषित कर देना चाहिए और न ही इकलौती आधिकारिक भाषा है। हमें हिंदी दिवस की जगह भारतीय भाषा दिवस मनाना चाहिए। वही दोस्तों, आपको बता दें कि हिंदी की तुलना में दूसरी भाषाओं के विकास में बहुत कम समाधान खर्च किए जाते हैं और केंद्र को इस फर्क को कम करना चाहिए और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत केंद्र सिर्फ हिंदी और संस्कृत को ही बढ़ावा दे रहा है। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि तमिलनाडु लंबे समय से दक्षिण राज्यों पर हिंदी थोपे जाने का विरोध करता रहा है और जब केंद्र ने देश भर के स्कूलों में हिंदी को तीसरी भाषा के रूप में पेश करने का फैसला लिया था, तब तमिलनाडु और केंद्र के बीच टकराव बढ़ गया था। इसी के साथ दोस्तों, चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। महाराष्ट्र के हाथ से फिसला एक पॉइंट चौवन लाख करोड़ का प्लांट, एनसीपी नेता अजीत पवार ने सरकार को घेरा, कहा सौदा महंगा पड़ेगा। तो दोस्तों, महाराष्ट्र में सियासत फिर गर्मा गई है। मुद्दा एक पॉइंट चौवन लाख करोड़ रुपए की लागत से लगने वाले सेमीकंडक्टर प्लांट का है। तो दोस्तों, यह प्लांट महाराष्ट्र के बदले गुजरात में लग रहा है और इससे विपक्ष शिंदे सरकार से सवाल कर रहा है कि महाराष्ट्र से डील लगभग पक्की हो गई थी तो यह प्लांट गुजरात कैसे चला गया। तो दोस्तों, आपको बता दें कि एनसीपी नेता और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अजीत पवार ने नाराजगी जताते हुए कहा है कि यह प्लांट राजनीतिक दबाव में महाराष्ट्र से छीना गया है, जिसे वापस लाना होगा। अगर यह प्लांट महाराष्ट्र नहीं आया तो राज्य की आर्थिक स्थिति के लिए महंगा पड़ेगा। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि भारतीय उद्योग समूह वेदांता और ताइवान की इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी फॉक्सकॉन एक पॉइंट चौवन लाख करोड़ रुपए के लिए निवेश के साथ गुजरात के देश में पहला सेमीकंडक्टर प्लांट लगाएगी। वहीं दोस्तों, शिवसेना नेता आदित्य ठाकरे ने कहा है कि अघाड़ी सरकार ने इस परियोजना को बहुत मजबूती से आगे बढ़ाया था और मौजूदा सरकार ने निवेशकों का विश्वास खो दिया है, इसलिए वे यहाँ नहीं आ रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों, चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। दिल्ली शराब नीति पर bjp का नया स्टिंग, घोटाले का आरोपी वीडियो में बोला टेंडर के लिए पाँच पाँच करोड़ की मिनिमम फीस तय थी।
तो दोस्तों, दिल्ली शराब नीति पर भ्रष्टाचार को लेकर भाजपा ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि वीडियो जारी करते हुए भाजपा प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने बताया कि घोटाले में आरोपी नंबर नौ अमित अरोड़ा ने केजरीवाल सरकार की पोल खोल दी है। तो दोस्तों, केजरीवाल सरकार ने शराब टेंडर देने के लिए पाँच पाँच करोड़ रुपए तक की मिनिमम फ़ीस तय की थी और यह इसलिए ताकि छोटा मोटा प्लेयर इस धंधे में ना आ पाए। तो दोस्तों, आपको बता दें कि bjp ने केजरीवाल सरकार पर नए शराब टेंडर के बाद गलत तरीके से शराब ठेकेदारों के एक करोड़ माफ़ करने के आरोप लगाए हैं। वहीं दोस्तों, दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना ने केजरीवाल सरकार के मंत्री सिसोदिया पर नियमों को नजरअंदाज कर भ्रष्टाचार करने के आरोप लगाए थे। वहीं दोस्तों, सक्सेना ने 22 जुलाई यानी शुक्रवार को नई शराब नीति को लेकर मनीष सिसोदिया के खिलाफ सीबीआई की जाँच की मांग की। और दोस्तों, इसके बाद सीबीआई ने शराब घोटाले में सिसोदिया समेत 16 लोगों पर केस दर्ज किया था। तो दोस्तों, इसी के साथ आपको बता दें कि दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया पर सीबीआई छापे के अगले दिन केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने आप सरकार पर हमला बोला है और ठाकुर ने अपने केजरीवाल सरकार को रेवड़ी और बेवड़ी सरकार तो कहा ही है। साथ ही शराब घोटाले में सिसोदिया का नाम आने को लेकर तंज कसा है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। पंजाब सीएम को बीएमडब्ल्यू का झटका। भगवंत मान ने पंजाब में कंपोनेंट्स प्लांट लगाने का दावा किया था। कंपनी बोली ऐसा कोई प्लांट नहीं। तो दोस्तों पंजाब में मुख्यमंत्री भगवंत मान के जर्मनी से फॉरेन इन्वेस्टमेंट के दावे को झटके लगने लगे हैं। तो दोस्तों इस शुरुआत में बीएमडब्ल्यू से हुई है। तो दोस्तों सीएम मान ने दावा किया था कि बीएमडब्ल्यू पंजाब में कंपोनेंट्स प्लांट लगा रही है। तो दोस्तों भगवंत मान के हवाले से यह ऑफिशियल इंफॉर्मेशन दी गई। तो दोस्तों यह दावा सुर्खियाँ बना तो बीएमडब्ल्यू ग्रुप इन इंडिया ने इसे सिरे से खारिज कर दिया और दोस्तों उन्होंने स्टेटमेंट जारी कर कहा कि कंपनी की ऐसी कोई योजना नहीं है। और दोस्तों इसके बाद विपक्षी भी हमलावर हो गए हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि उन्होंने इसे सीएम की क्रेडिबिलिटी पर सवालिया निशान बताते हुए भगवंत मान से स्पष्टीकरण मांगा। तो दोस्तों सीएम भगवंत मान ने ट्वीट कर कहा था कि विश्व प्रसिद्ध कार कंपनी बीएमडब्ल्यू के हेड ऑफ़िस में उनके टॉप ऑफिशियल से मुलाकात हुई और उन्होंने बड़े स्तर पर कारों के पार्ट से संबंधित यूनिट पंजाब में लगाने के लिए हामी भरी। अभी उनका सिर्फ़ एक प्लांट चेन्नई में है। वहीं दोस्तों सीएम के दावे पर सवाल खड़े हुए तो आम आदमी पार्टी को सफ़ाई देनी पड़ी और पार्टी के मुख्य प्रवक्ता मालविंदर कंग ने कहा कि कोई भी प्लांट लगने से पहले काफ़ी प्रोसीजर होता है और सीएम मान की बातचीत बीएमडब्ल्यू के मुख्यालय में हुई है, न कि भारतीय यूनिट से। तो दोस्तों बीएमडब्ल्यू का डेलीगेशन फरवरी 2023 में पंजाब इन्वेस्ट समिट में आएगा, जहाँ उनकी आगे पूरी योजना रखी जाएगी। और हम सिर्फ़ एमओयू नहीं कर रहे, बल्कि पंजाब में असली निवेश लाना चाहते हैं। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। मनी लॉन्ड्रिंग केस में जैकलिन से आठ घंटे पूछताछ, दिल्ली पुलिस ने एक्टर से सौ सवाल किए, कई के जवाब नहीं दे पाई। तो दोस्तों ठग सुकेश चंद्रशेखर से जुड़े 200 करोड़ रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग केस में बुधवार को एक्टर जैकलिन फर्नांडिस और पिंकी ईरानी से पूछताछ हुई। तो दोस्तों दिल्ली की पुलिस की ईओडब्ल्यू ने आठ घंटे की पूछताछ में सौ से ज़्यादा सवाल किए। तो दोस्तों, सूत्रों के मुताबिक पहले जैकलिन और पिंकी ईरानी के अलग अलग बयान दर्ज किए गए और दोस्तों, उसके बाद दोनों को आमने सामने बैठाकर पूछताछ की गई। तो दोस्तों, वही जैकलिन और पिंकी के कई जवाबों में समानता नहीं थी, लेकिन जैकलिन कई सवालों के जवाब भी ठीक से नहीं दे पाई। तो दोस्तों, आपको बता दें कि रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली पुलिस ने जैकलिन से सुकेश चंद्रशेखर के साथ उनके रिलेशन को लेकर सवाल किए और जैकलिन से कहा गया कि उन्हें महँगे गिफ्ट क्यों मिले, सुकेश से कितनी बार मुलाकात की और वे उसे कब से जानती है। तो दोस्तों, ईओडब्ल्यू की जॉइंट कमिश्नर छाया शर्मा और स्पेशल कमिश्नर रविंद्र यादव की अगुवाई में छह अफसरों की टीम ने जैकलिन से सवाल किए। इसी के साथ दोस्तों, चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। फिच ने घटाया ग्रोथ अनुमान। 2022 से 23 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ अनुमान 7.8 प्रतिशत से 7 प्रतिशत घटाकर किया और रेपो रेट बढ़कर 5.90 प्रतिशत हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको बता दें कि ग्लोबल रेटिंग एजेंसी फिच ने वित्त वर्ष 2022 से 23 के लिए भारत का इकोनॉमिक ग्रोथ अनुमान घटाकर 7 प्रतिशत कर दिया है और दोस्तों, इससे पहले जून में 7.8 प्रतिशत तक का अनुमान जताया गया था। वहीं दोस्तों, वित्त वर्ष 2023 से 24 के लिए ग्रोथ अनुमान घटाकर 6.7 प्रतिशत कर दिया है, जबकि पहले यह 7.4 प्रतिशत था। वहीं दोस्तों, फिच ने कहा है कि वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में सालाना आधार पर 13.5 प्रतिशत की ग्रोथ के साथ इकोनॉमिक में सुधार हुआ है, लेकिन यह हमारे 18.5 प्रतिशत ग्रोथ के अनुमान से कम है। इसी के साथ दोस्तों, चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। सोने चांदी में गिरावट जारी, दो महीने बाद फिर पचास हजार के नीचे आया सोना, चांदी छप्पन हजार के करीब बनी हुई। तो दोस्तों, आपको बता दें कि 15 सितंबर को सोने की कीमत में बड़ी गिरावट देखने को मिली है। तो दोस्तों, इसके चलते सोना दो महीने बाद फिर से एक बार पचास हजार के नीचे आ गया है। और दोस्तों, आईबीजे की वेबसाइट के मुताबिक सराफा बाजार में सोना तीन सौ बयासी रुपये सस्ता होकर उनचालीस हजार नौ सौ अट्ठारह रुपये पर आ गया है। वहीं दोस्तों, वायदा बाजार यानी एमसीएक्स पर दोपहर एक बजे सोना दो सौ निन्यानवे रुपये की गिरावट के साथ पचास हजार सात सौ उन्नीस रुपये पर ट्रेड कर रहा था। और दोस्तों, इससे पहले जुलाई में सोना पचास हजार के नीचे आया था। तो दोस्तों, आपको बता दें कि चांदी में भी आज मामूली सी गिरावट देखने को मिली है और सराफा बाजार में ये चौरानवे रुपये सस्ती होकर छप्पन हजार दो सौ छप्पन रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई है। वहीं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात करें तो सोना सोलह सौ सत्तासी पॉइंट तिरपन अमेरिकी डॉलर प्रति औंस पर और चांदी उन्नीस पॉइंट बयालीस डॉलर प्रति औंस पर कारोबार कर रही है। इसी के साथ दोस्तों, चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। 200 करोड़ की हेरोइन का पंजाब कनेक्शन, गुजरात एटीएस का दावा, अमृतसर जेल में बंद नाइजीरियन और कपूरथला जेल में बैठे मेराज ने मंगवाई खेप। तो दोस्तों, गुजरात एटीएस और तट रक्षक दल की तरफ से पकड़ी गई 200 करोड़ रुपए की हेरोइन की तार पंजाब के अमृतसर, फिरोजपुर व कपूरथला की जेलों से जुड़ रही है। तो दोस्तों एटीएस ने दावा किया है कि बुधवार को पकड़ी गई पाकिस्तान से मंगवाई 200 करोड़ की 40 किलोग्राम हीरोइन का ऑर्डर पंजाब से आया था और यह खेप अमृतसर जेल में बंद नाइजीरियन कैदी चीफ ओबिना उर्फ चीफ और कपूरथला जेल में कैद बंद महराज रहमानी ने मंगवाई थी। तो दोस्तों जुलाई 2022 में पकड़ी गई 375 करोड़ की 75 ग्राम हेरोइन को भी फरीदकोट जेल में बंद कैदी बग्गा खान ने मंगवाया था। वहीं दोस्तों पिछले साल गुजरात से पकड़ी गई 730 करोड़ रुपए की 146 किलोग्राम हेरोइन को भी फिरोजपुर जेल में बंद कैदी भोला शूटर ने मंगवाया था। तो दोस्तों आपको बता दें कि गुजरात एटीएस और भारतीय तटरक्षक बल ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए समुद्र के रास्ते से लाई जा रही 40 किलोग्राम ड्रग्स को पाकिस्तानी नाव के साथ पकड़ा था। और दोस्तों डीजीपी गुजरात आशीष भाटिया ने बताया कि पाकिस्तानी नाव अल तिहासा को कब्जे में ले लिया गया है और हेरोइन के साथ छह पाकिस्तानी नागरिकों को भी काबू किया गया है। इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि गुजरात में पकड़ी गई हेरोइन की खेप में कैदियों का नाम सामने आने के बाद एटीएस गुजरात जल्द पंजाब की जेलों तक पहुंच सकती है और इसके साथ ही पंजाब की जेलों पर भी सवाल उठ रहे हैं कि कैसे कैदी जेलों में बंद होकर पाकिस्तानी तस्करों के साथ संपर्क में है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। पंजाब में विधायकों की खरीद फरोख्त पर एफआईआर, आपने bjp पर आरोप लगाया लेकिन केस अज्ञात पर, केजरीवाल ने दिल्ली तलब किए एमएलए। तो दोस्तों आपके एमएलए की खरीद फरोख्त को लेकर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है। तो दोस्तों पंजाब पुलिस के प्रवक्ता ने कहा है कि 11 विधायकों ने शिकायत दर्ज कराई है। इनमें दोस्तों दिनेश चड्डा, रमन अरोड़ा, बुधराम, कुलवंत पंडोरी, नरिंदर कौर भराज, रजनीश दहिया, रुपिंदर हैप्पी, शीतल अगुराल, मंजीत विलासपुर, लाभ सिंह उगोकी और कुलजीत रंधवा का नाम शामिल है। तो दोस्तों आपको बता दें कि स्टैंडर्ड गाइडलाइंस के अनुसार जांच विजिलेंस ब्यूरो को सौंप दी गई है और इसमें अहम बात यह है कि आपने bjp पर आरोप लगाया था लेकिन केस अज्ञात पर दर्ज हुआ है। और दोस्तों इधर अरविंद केजरीवाल ने 18 सितंबर को सभी विधायकों को दिल्ली तलब कर लिया है और दोस्तों सीएम भगवंत मान भी उसी दिन जर्मनी से लौटेंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि पंजाब के वित्त मंत्री हरपाल सिंह चीमा ने मंगलवार को आरोप लगाया था कि भाजपा उनकी पार्टी के विधायकों को 25-25 करोड़ रुपए में खरीदने का प्रयास कर रही है और भाजपा ने आपके बावन विधायकों के लिए तेरह करोड़ रुपए का फंड तय किया है। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं आज के अगले मुख्य समाचार की ओर। कनाडा में निशाने पर हिंदू मंदिर, टोरंटो के स्वामी नारायण मंदिर में तोड़फोड़, दीवारों पर लिखा खालिस्तान जिंदाबाद। तो दोस्तों कनाडा के स्वामी नारायण मंदिर में तोड़फोड़ का मामला सामने आया है। तो दोस्तों यहाँ अज्ञात लोगों ने मंदिरों की दीवारों को नुकसान पहुंचाया और भारत विरोधी बातें लिख दी। तो दोस्तों इस मामले को लेकर भारत सरकार ने कड़ी आपत्ति जताई है। वहीं दोस्तों भारतीय उच्चायोग ने इस घटना की निंदा करते हुए कार्रवाई की मांग की है। और दोस्तों भारतीय उच्चायोग ने कहा है कि हम टोरंटो के स्वामीनारायण मंदिर में हुई तोड़फोड़ और दीवारों पर लिखी गई भारत विरोध की बातों की निंदा करते हैं और हमने कनाडा प्रशासन से इस मामले की जांच और कार्रवाई करने की मांग की है। वहीं दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दें कि ब्रैम्पटन के मेयर पैट्रिक बाउंड ने निराशा जताते हुए कहा है कि इस तरह की नफरत की कनाडा में कोई जगह नहीं है। उम्मीद करते हैं कि जिम्मेदार अपराधियों को जल्द से जल्द न्याय के कटघरे में लाया जाएगा। और कनाडा में भारतीय मूल के सांसद चंद्र आर्य ने कहा है कि यह पहली घटना नहीं, हाल के दिनों में कनाडा के हिंदू मंदिरों को इस तरह के हेट क्राइम के जरिए निशाना बनाया गया है। तो दोस्तों, यह थे हमारे आज के मुख्य समाचार। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। धन्यवाद, जय हिंद।